Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, Indian Air Force की तरफ से recruitment notification out हुआ है। 1524 टोटल वैकेंसीज है, ऑल इंडिया से इसमें अप्लाई कर सकते हैं और वेरियस पोस्ट पर भर्ती की जानी है, जिसमें lower division clerk, multitasking staff, computer operator, steno various post पर है। हम डिटेल में जानेंगे आगे वीडियो में। एंड क्वालिफिकेशन की भी बात करें तो इसमें हम आगे वीडियो में वैसे tenth twelfth graduate candidate eligible रहेंगे, अदर क्वालिफिकेशन में सर्टिफिकेट कुछ रहेंगे एंड फिजिकल एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, किस पोस्ट के लिए रहेगी, ये भी हम जानेंगे। और ये जो सारी पोस्ट है group c की रहेंगी। सो, इस वीडियो में हम जानेंगे किस यूनिट में कितनी पोस्ट है, qualification, age limit, selection procedure, examination language क्या रहने वाली है, physical eligibility, fees and important documents के बारे में। सो, चलिए इसका जो notification मैं आपको बता दूं, इसका notification एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश कर दिया गया है। सो, अगर आप इसको देखना चाहते हैं एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ पेपर आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम पोस्ट देखेंगे तो senior computer operator, steno grade second, LDC, Hindi typist, store keeper, civilian, mechanical transport driver, cook, painter, carpenter and इसमें पोस्ट रहेगी वार्ड सहायिका, house keeping staff female, laundryman, mess staff, MTS, tailor, tin smith, copper smith and sheet metal worker, fireman, fire engine driver, fitter, mechanical transport, tradesman, mate, turner and wireless operator. इन सभी पोस्ट पर भर्ती की जानी है। अगर हम बात करें इसमें एलिजिबिलिटी की तो tenth pass, twelfth pass, graduate candidate eligible रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। कुछ पोस्ट है जहां पर आईटीआई सर्टिफिकेट मांगा गया है, सो वहां पर अगर आप आईटीआई होल्डर हैं, आपने आईटीआई किया है तब भी आप अप्लाई कर सकेंगे। एंड साथ ही मैं बताना चाहूँगी कुछ पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस है, कुछ एक दो ही पोस्ट है जहां पर एक दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। फ्रेशर कैंडिडेट के लिए भी वैकेंसीज हैं, टेंथ ट्वेल्थ के बेस पर भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो सीनियर कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्ट रहेगी उस पर ग्रेजुएट कैंडिडेट जिन्होंने मैथमेटिक्स या स्टैटिस्टिक्स के किया हुआ है वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। अगर आप एलडीसी एंड हिंदी टाइपिस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो इसमें टाइपिंग मांगी जाएगी 35 word per minute in English and 30 word per minute in Hindi मांगी जाएगी। अगर आप स्टेनो पोस्ट के लिए करते हैं तो वहाँ पर भी आपसे 85 I think word per minute आपका जो शॉर्ट हैंड है वो मांगा जाएगा। अब अगर हम बात करें इसमें जो फायरमैन की पोस्ट रहेगी वहाँ पर फिजिकल एग्जामिनेशन होगा जिसमें हाइट मांगी गई है विदाउट शूज 165 सेंटीमीटर एंड 2.5 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया जाएगा, कंसेशन होगा एससी एसटी कैंडिडेट के लिए। चेस्ट की बात करें तो 81.5 centimetre non expanded and 85 centimetre upon expansion. Weight 50 KG minimum रखा गया है। Lift of 63.5 KG to distance of 186 metre within 96 second. Okay, and 2.7 metre long jump, climbing 3 metre vertical rope पर। सो ये फायरमैन पोस्ट के लिए फिजिकल एग्जामिनेशन होगा।
सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो इसमें जो सिलेक्शन प्रोसीजर है टू स्टेप में कंप्लीट होगा। फर्स्ट रहेगा रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम के बाद में skill test, physical and practical. जो भी पोस्ट के, अ, पोस्ट पर डिपेंड करेगा कि जहाँ पर टाइपिंग मांगी गई है वहाँ स्किल टेस्ट होगा। फिजिकल के लिए जैसे मैंने बताया फायरमैन जो पोस्ट है वहाँ पर फिजिकल मांगा गया है। सो पोस्ट के अकॉर्डिंगली इनमें से आपका रिटर्न के बाद आपको कॉल किया जाएगा एंड शॉर्ट लिस्टिंग करने के बाद में ये सारे टेस्ट आपकी पोस्ट पर डिपेंड करेंगे। ठीक है, इसका जो रिटन एग्जामिनेशन होगा उसमें general intelligence and reasoning, general awareness, general English and numerical aptitude से क्वेश्चन किए जाएंगे। एंड examinationlanguage की बात करें तो Hindi and English both languages में आप एग्जाम दे सकते हैं, जिसमें भी आप सुइटेबल रहते हैं। अब हम बात करेंगे एज लिमिट की, तो सभी पोस्ट के लिए एज लिमिट 18 से 25 साल रखी गई है। आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, जनरल कैटेगरी से है तो 18 से 25 साल एज लिमिट है। ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाएगा, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 5 इयर्स का एंड हैंडीकैप्ड जो, जो पर्सन्स हैं उनके लिए 10 इयर्स का रिलैक्सेशन मिल सकता है। अप्लाई कैसे करना है तो आपको ऑफलाइन अप्लाई करना होगा। Apply to the any air force station, आप notification में देखेंगे उसमें दिया गया है। जिसको भी आप अप्लाई, जिस भी स्टेशन के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसका आप, अ, ऑफलाइन आपको उस एड्रेस पर सेंड कर देना होगा। notification में फुल एड्रेस दिया गया है। एप्लीकेशन टाइप्ड इन हिंदी और इंग्लिश, आपको हिंदी या इंग्लिश में ही आपका जो एप्लीकेशन है वो फिल करना होगा। सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप, आपका, अ, सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप होगा and with stamp rupees 10 का। Clearly mention on the envelope application for the post and category. आप जो एनवलप होगा उसके ऊपर आपको क्लियरली मेंशन करना होगा किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, किस कैटेगरी के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, एंड इसमें जो, अ, लास्ट डेट रहेगी वो विद इन 30 डेज है, तो इसकी जो लास्ट डेट है 2 या 3 मई 2021 रहेगी, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में ये 3 या 4 तारीख को इसका जो notification है वो पब्लिश हुआ है। अब अगर हम कमांड्स की बात करें, यूनिट की बात करें <clears throat> तो किस यूनिट में कितनी पोस्ट हैं, तो इसमें वेस्टर्न एयर कमांड्स यूनिट में 362, 362 पोस्ट हैं, साउथर्न एयर कमांड में 28, ईस्टर्न एयर कमांड यूनिट में 132, सेंट्रल एयर कमांड यूनिट में 116, ट्रेनिंग एयर कमांड यूनिट में 407 एंड मेंटेनेंस कमांड यूनिट में चार सौ, अ, फोर हंड्रेड सेवेंटी नाइन, यानी 480 के करीब इसमें पोस्ट रहेंगी। सो आप जिसके, जिस भी यूनिट में आप अप्लाई करना चाहते हैं उसी का जो एड्रेस है आपको notification में दिया गया है, आप एड्रेस फिल करके आप सेंड कर सकते हैं। अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की, तो इसमें आपकी मार्कशीट लगेगी, जो भी रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन रखी गई है उस, अ, आपकी मार्कशीट उस, अ, जो भी जैसे 10th की है या 12th की है, ग्रेजुएशन की है, आपकी वो मार्कशीट लगेगी। डिप्लोमा या सर्टिफिकेट है आप उसको लगाना होगा।
साथ में आपका बर्थ सर्टिफिकेट के लिए आपका बर्थ सर्टिफिकेट या टेंथ की मार्कशीट लगेगी, कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, डोमिसाइल सर्टिफिकेट एंड आपको सेल्फ अटेस्ट करके इसको सेंड कर देना होगा। फीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एग्जामिनेशन फीस नहीं है, किसी को भी कोई भी किसी भी तरह की एप्लीकेशन फीस पे नहीं करनी है। एज लिमिट जो है वो काउंट की जाएगी, जो लास्ट डेट रहेगी दो मई या तीन मई जो लास्ट डेट रहती है उसके बेस पर आपकी एज लिमिट देखी जाएगी। ओके सो friends, ये इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे आ, मैंने आपको इस वीडियो में क्लियर किए हैं। आप इसका जो notification है आप चेक कर सकते हैं एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में या आपके नज़दीकी जहाँ भी आप इसका ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, अगर आपको नहीं मिलता है तो वहाँ पर या स्टेशनरी बुक जो रहती हैं शॉप, वहाँ पर जाकर के आप एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ ले सकते हो। वहाँ एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में भी इसका जो फॉर्मेट है वो दिया गया है, सो आप फिल करके सेंड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। Thank you.